कलेक्टर श्री शिवराज सिंह वर्मा की अध्यक्षता में शनिवार को कलेक्टर सभागृह बड़वानी में फार्म गेटअप की जानकारी देने हेतु बैठक का आयोजन किया गया है, जिसमें कलेक्टर श्री शिवराज सिंह वर्मा सहित किसानों ने भी अपने मोबाइल में एमपी फार्म गेट ऐप download किया और बैठक के दौरान कलेक्टर श्री शिवराज सिंह वर्मा ने जानकारी दी है। ऐप के माध्यम से कृषक अपनी उपज खलिहान घर से ही विक्रय कर सकते हैं और सही मूल्य एवं भुगतान प्राप्त कर सकते हैं। व्यापारी भी सीधे कृषक के खलिहान घर से उपज खरीद सकते हैं एवं भुगतान कर सकते हैं। कृषक ऐप पर अपनी फसल का ऑफर दे सकते हैं, जो उस मंडी के समस्त व्यापारियों को उनकी लॉगिन पर उपलब्ध होगा। व्यापारी उस ऑफर पर अपना रेट दे सकते हैं और कृषक द्वारा मंजूर होने पर सौदा पत्रक बना सकते हैं। कृषक व्यापारी से सीधा संपर्क कर सहमति से भी पूर्व ही तरह सौदा पत्रक बना सकते हैं और कृषक लॉगिन पर ऐप द्वारा सौदा एवं भुगतान पत्रक की सुविधा प्रदान की गई है। कृषक लॉगिन पर बनाए गए सौदा एवं भुगतान पत्रक का वितरण उपलब्ध रहेगा। बैठक में श्री शिवराज सिंह वर्मा, कृषि उपज मंडी के पदाधिकारी, किसान, व्यापारी बंधु उपस्थित थे।
सर आज कृषकों और किसान व्यापारियों की कार्यशाला आयोजित की गई थी। सर किस मामले की जानकारी दी गई सर?
ये मध्य प्रदेश शासन की ओर से अपनी फसल को बेचने के लिए एमपी फार्म गेट के नाम से एक ऐप लॉन्च किया हुआ है। उस ऐप के माध्यम से किसान और व्यापारी फसल का सौदा करके क्रय विक्रय कर सकते हैं। किसानों को ये सुविधा है कि वो अपने घर बैठे ही अपना रजिस्ट्रेशन कराते हुए और अपना फसल, कौन सी फसल बेचना चाहता है और किस भाव में बेचना चाहता है, वो ऑफ़र दे सकता है। और मंडी, जिस मंडी में बेचना चाहता है, उस मंडी के मंडी के व्यापारियों को ऑफ़र जाएगा। उस मंडी के व्यापारी किसान के ऑफ़र को स्वीकार कर सकते हैं, उसमें भाव कम कर सकते हैं। इस तरह से पूरा उसमें दोनों का जब एग्रीमेंट हो जाएगा, सौदा हो जाएगा तो उसके बाद में वो व्यापारी किसान घर से ही माल को खरीद पाएगा। मुझे लगता है ये बहुत एक अच्छा उदाहरण है और इससे किसानों को जो मंडी में जो समस्या आती है, मंडी की समस्या से उनको निजात मिलेगी और किसान अपने माल को घर से ही बेच पाएगा और व्यापारी भी उसका जो माल है किसान घर से उठा के सीधा सीधा जहाँ बेचना चाहे वो बेच सकता है उसको।
सर इसमें यदि कुछ सौदा चिट्ठी होने के बाद क्या किसान और उसके बीच में अनुबंध समाप्त हो सकता है सर किसी मामले में क्वालिटी के मामले में?
इसमें जो मंडी के रूल हैं, वो मंडी का ये रूल है, एक बार जब सौदा हो जाता है और सौदा के बाद में कुछ भी कोई किसान या व्यापारी उससे पलटता है तो उनको पलटने का अधिकार नहीं है। उसमें मंडी सेक्रेटरी को उसमें प्रावधान दिया हुआ है। ऐसी स्थिति में कोई पलटता है तो उसकी शिकायत मंडी सेक्रेटरी की जाएगी। मंडी सेक्रेटरी से उसके द्वारा उसका निर्णय लिया जाएगा कि कौन व्यक्ति गलत है और कौन सही है और उसी के अनुसार उसको मंडी के नियमों के हिसाब से उस पर कार्रवाई की जा सकती है।
ना
जगदीश धनगर।
सर आज जो यहाँ पर जो कार्यशाला आयोजित की गई थी कलेक्टर कार्यालय में किस संबंध में आयोजित की गई थी?
ये वर्तमान में मध्य प्रदेश सरकार के हमारे माननीय मुख्यमंत्री आदरणीय शिवराज सिंह जी चौहान एवं कृषि मंत्री श्री कमल पटेल जी के एक प्रयास से फार्म गेट ऐप मध्य प्रदेश में मंडी में जो किसानों की जो फसल है, जो उपज है, उसकी खरीदी होती है, उसको ऑनलाइन खरीदी की जाएगी ताकि जो बीच में आड़तिया, दलाल या इस प्रकार के जो लोग होते थे वो दूर रहेंगे। डायरेक्ट किसान ऐप के माध्यम से अपनी फसल का भाव खुद जो भी अब मेरी फसल का भाव मैं खुद तय कर डालूँगा और जो व्यापारी है, व्यापारी उस फसल का मूल्य तय करेगा और आपस में हमारा जो एग्रीमेंट होगा उस आधार पर खरीदी होगी। इससे किसानों को फ़ायदा मिलेगा और व्यापारी को भी फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि व्यापारी अभी हमारे मंडी क्षेत्र में ही खरीदी कर सकता था और वो मंडी में खरीदी करता था। अब व्यापारी भी किसान के घर से माल जो उपज है उसको खरीद सकेगा। तो इस ऐप के माध्यम से जो खरीदी होगी, इससे किसान को भी फ़ायदा होगा और व्यापारी को भी फ़ायदा होगा, जिससे जो बिचौलिए है वो इससे दूर रहेंगे और किसान को अपनी पसंद का जो मेरी फसल है उसकी मेरी जो कीमत, जो लागत है, उस कीमत जो मैं तय करूँगा उस पर बिक्री होगी।